नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है कपिल शर्मा और आप देख रहे हैं अपना खुद का YouTube channel K S vlog, lesson for the great thinkers. दोस्तों, मैंने अभी हाल ही में कहीं पढ़ा है कि कोरोना वायरस का एक नया वेरिएंट सामने आया है डेल्टा और ओमिक्रॉन से मिलकर। तो मैंने इसकी थोड़ी सी जानकारी इकट्ठा करी है, तो मैं सोच रहा हूँ कि मैं आपके साथ इसको शेयर करूँ। तो बने रहिए वीडियो के अंत तक। अब तक की सबसे बड़ी खबर आपके सामने है, लेकिन चिंता का भी विषय है। देश में अभी क्या हुआ ना कि लोग जैसे तैसे ठंडे पड़े थे कि चलो कोरोना गया, इसी बीच WHO की तरफ से एक और नई खबर सामने आ गई कि भाई साहब कोरोना का डेल्टा वेरिएंट और ओमिक्रॉन में मिलकर एक नया वायरस बना लिया, इसके सबूत भी मिल चुके हैं। मतलब WHO का कहना है कि डेल्टा और ओमिक्रॉन जितनी तेज़ी से फैल रहा था, तो हमने तो पहले ही आशंका जताई थी कि भाई साहब एक नया वेरिएंट और आएगा। और जब वैज्ञानिक से पूछा तो वैज्ञानिकों ने ये कहा कि डेल्टा और ओमिक्रॉन से बना नया वायरस कितना खतरनाक है, इसे लेकर तो अभी कई स्टडियाँ चल रही है। लेकिन एक मीडिया रिपोर्ट के अनुसार फ्रांस में जनवरी 2022 में इस वायरस के फैलने की शुरुआत भी हो चुकी है। अब इससे पहले भी कई वैज्ञानिक कह चुके हैं कि कोरोना वायरस के तो अभी बहुत सारे रूप सामने आएंगे। भाई एक जो था ये तो जगह जगह कांड कर रहा है जा जाके, पहले खुद ने बना, फिर खुद से इसने डेल्टा बनाया, डेल्टा ने ओमिक्रॉन फंसाया, ओमिक्रॉन ने और डेल्टा ने सेटिंग जमाई और एक नया चालू, फिर चौथा, अभी तो नामकरण बाकी है इसका होना। अब देखो आगे क्या होता है। तो जो मारिया वान करखोव है WHO की एक साइंटिस्ट, उनका ये कहना है, मतलब उन्होंने एक ट्वीट किया है कि सार्स कोविड टू के ओमिक्रॉन और डेल्टा वेरिएंट से मिलकर फैलने की आशंका है, इनका सर्कुलेशन जो है वो बहुत तेज़ी से होगा। उन्होंने ये भी लिखा था कि हम इसे ट्रैक कर रहे हैं और इस पर बातचीत भी हो रही है। मरिया ने वायरोलॉजिस्ट जेमी कामिल का ट्वीट को रीट्वीट किया था और इस ट्वीट के मुताबिक डेल्टा ओमिक्रॉन के मिले जुले वायरस के पक्के सबूत मिले। ये जनवरी 2022 से फ्रांस में फैल रहा है। साथ ही इसी प्रोफाइल के वायरस डेनमार्क और नीदरलैंड में भी मिल चुके हैं। हालांकि WHO ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा है कि अभी ये वायरस के घातक होने के कोई ठोस सबूत नहीं मिले। मतलब ये वायरस अभी कितना घातक है, कितना तबाही मचाने वाला है, अभी इसके ज़्यादा पुख्ता सबूत नहीं मिले हैं। लेकिन हाँ दोस्तों, ये ज़रूर है कि ये वायरस बन चुका है। Delta plus Omicron equal to question mark, एक नया वायरस जो कि अभी बना है, इसका नाम नहीं हुआ है, लेकिन इसके पुख्ता सबूत जरूर मिल चुके हैं। अब देखना यह है कि ये कितनी तबाही मचाएगा। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगा हो, जानकारी अच्छी लगी हो, तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब किए कीजिए। मैं आके भी आपके लिए बहुत सारी जानकारी वाले वीडियो लेके आऊँगा। तो जय हिंद, जय भारत।